दोस्तों, ये जो कोरोना वायरस क्या है, ये नाक में इन्फेक्शन होने के बाद जो हमारे न्यूरॉन्स रहते हैं, ऑल्फैक्टरी न्यूरॉन्स, जो नाक में रिसेप्टर्स रहते हैं उनको डैमेज करता है। जो लाइनिंग सेल्स रहती है, इनकी सपोर्टिंग सेल्स रहती है, उनको भी डैमेज करता है। इसकी वजह से स्मेल सेंसेशन चला जाता है। दोस्तों, जो आपका टेस्ट सेंसेशन है ये भी स्मेल सेंसेशन से जुड़ा हुआ रहता है, तो वो भी कम हो जाता है। नाक में ऑल्फैक्टरी न्यूरॉन्स है, जो नर्व एंडिंग्स है, उसको जो डैमेज हुआ है वो रीजनरेट होने में समय लगेगा। दोस्तों, ये 90% लोगों में एक महीने में रीजनरेट हो जाता है, मतलब ये सेंसेशन एक महीने में वापस आ जाता है। कुछ लोगों में दोस्तों ये डिस्टॉर्टेड स्मेल आने लगती है, जैसे प्लास्टिक जलने की स्मेल आती है, केमिकल जलने की स्मेल आती है, जो टेस्ट है ये भी काफ़ी ख़राब रहती है। तो ऐसे लोगों ने स्मेल ट्रेनिंग शुरू करनी चाहिए। दोस्तों, सबसे पहले आपको ऐसी कोई चीज़ सिलेक्ट करनी है कि पहले आप उसकी टेस्ट से काफ़ी भली भांति परिचित है, स्ट्रॉन्ग स्मेल होनी चाहिए, जैसे गुलाब का फूल है या अदरक है, गार्लिक है। घर में ऐसी कोई चीज़ जैसे जिससे स्ट्रॉन्ग स्मेल आती हो और उससे आप परिचित हो, तो उसको आपको रोज़ शाम सवेरे सूंघना है। पंद्रह मिनट के लिए वो चीज़ को आप अपने नाक के सामने रखिए, उसको सूंघिए अच्छे से। और इसकी वजह से क्या होगा, आपके जो न्यूरॉन्स है नाक में, जो रिसेप्टर्स है, ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स, उनको स्टिमुलस मिलेगा और वो रीजनरेशन में हेल्प करेंगे। दोस्तों, ये नाक की फिजियोथेरेपी करने के समान है। और आपका अगर टेस्ट सेंसेशन चला गया है तो आप जैसे नींबू है, कोई खट्टी चीज़ है, उसको खाते रहिए तो आपका टेस्ट सेंसेशन भी जल्दी आ जाएगा। दोस्तों, स्मेल ट्रेनिंग करते वक्त आपको ये ध्यान रखना है कि आपको स्ट्रॉन्ग स्मेल वाली चीज़ सिलेक्ट करनी है। जैसे लौंग का तेल है, नीलगिरी का तेल है, ये भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और इसको आपको उसको सूंघते रहना है। आपको याद करना है कि पहले इसकी स्मेल कैसे आती थी, क्योंकि अभी आपको स्मेल नहीं आ रही है, तो याद करके इसको सूंघना है। आपको स्मेल नहीं आ रही तो भी उसको सूंघते रहना है। तो धीरे धीरे क्या होगा, पार्शियली ये स्मेल आती जाएंगी और धीरे धीरे आपका जो सेंसेशन है ये आ जाएगा। दोस्तों, काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि उनको स्टीम इनहेलेशन से फ़ायदा हुआ है, मतलब स्टीम में विक्स डाले तो और ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। तो दोस्तों क्या है, स्टीम क्या करती है, नाक में जो कंजेशन है उसको कम करती है, सूजन है उसको कम करती है। और उसमें अगर हम विक्स डालते हैं तो विक्स का स्मेल हर एक उससे भली भांति परिचित है, हर एक आदमी विक्स का इस्तेमाल करता है, कभी ना कभी किया है। तो अगर आप जो पानी है, गर्म पानी, उसमें विक्स डालेंगे और उसकी भाप लेंगे तो दो तरह से काम करेगा। एक जो है आपके नाक में जो कंजेशन है ये कम हो जाएगा, और विक्स की स्मेल क्या है आप उसको फिर याद कीजिए कैसे आती थी विक्स की स्मेल, और अभी आपको आ रही है या नहीं आ रही वो देखिए, तो धीरे धीरे वो स्मेल आपको आना शुरू हो जाएगी, क्योंकि जो न्यूरॉन्स है उसको आप स्टिमुलेट करेंगे तो रीजनरेट होने में काफ़ी मदद मिलेगी। तो दोस्तों, इस तरह से आपको स्मेल ट्रेनिंग करनी है। स्मेल ट्रेनिंग के बारे में मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, ऊपर आई बटन क्लिक करके उसे आप देख सकते हैं। इसके बाद है आपको डाइट। डाइट काफ़ी हेल्दी लेना है। जो विटामिन बी ट्वेल्व है, फॉलेट है, इसको अच्छी मात्रा में रखिए, ये नर्व रीजनरेशन में काफ़ी मदद करता है।
आप multivitamin सप्लीमेंट्स भी ले सकते हैं, जैसे न्यूरोबियन फोर्ट हो गया, बी कॉम्प्लेक्स हो गया। तो ये सप्लीमेंट्स आप लेंगे तो क्या होगा कि जो नर्व्स है वो रिजनरेट होने में मदद मिलेगी। इसके बाद दोस्तों आप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस कर सकते हैं। तो आप सांस के एक्सरसाइजेस करिए, इससे आपकी जो लंग कैपेसिटी वो भी बढ़ जाएगी और नाक जो है खुला रहने में मदद मिलेगी। दोस्तों अगर नाक में ज़्यादा कंजेशन है तो नेजल डिकंजेस्टेंट ड्रॉप्स आते हैं, तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से ये सिंपल घरेलू चीज़ें आप यूज़ करके जो स्मेल लॉस है उसको आप ठीक कर सकते हैं। अगर ये तीन महीने से ज़्यादा रहता है, चार महीने से ज़्यादा रहता है और फिर भी नहीं आ रहा है तो फिर आप ईएनटी डॉक्टर से चेक करा लीजिए। दोस्तों नब्बे प्रतिशत लोगों में ये एक महीने में वापस आ जाता है और जो रहे लोग हैं उनको तीन से चार महीने में वापस आ जाता है। अभी ये परमानेंट रहेगा क्या नहीं इसके बारे में अभी बोल नहीं सकते हैं, तो इसलिए आपको स्मेल ट्रेनिंग शुरू से स्टार्ट करनी है। इसकी वजह से जल्दी ये स्मेल सेंसेशन आ जाएगा। अगर आपको डिस्टॉर्टेड सेंसेस आते हैं, मतलब डिस्टॉर्टेड स्मेल आती है, प्लास्टिक जैसी स्मेल आती है, केमिकल जैसी स्मेल आती है, तो वो भी धीरे धीरे चली जाती है। दोस्तों इसके अलावा आपका कोई सुझाव है या सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में लिखना न भूलें। शुक्रिया।
अगर आपने यह वीडियो यहाँ तक देखा है तो वीडियो को लाइक और share कीजिए ताकि मुझे और ऐसे वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता रहे। और channel doctor More's health tips को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को share कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। धन्यवाद।